एक हफ्ते में जारी होगा समूह ग की तेईस भर्तियों का कैलेंडर। राहत राज्य लोक सेवा आयोग कराएगा करीब सात हजार पदों की भर्ती परीक्षा। तो एक हफ्ते में दोस्तों जारी होने वाला कैलेंडर लगभग दोस्तों आप मान सकते हैं कि 20 सितंबर तक आपका एग्जाम कैलेंडर आ सकता है। जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा था, सितंबर लास्ट या फिर अक्टूबर फर्स्ट में आपको कैलेंडर देखने को मिल सकता है। राज्य लोक सेवा आयोग समूह ग की तेईस भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर एक सप्ताह में जारी कर देगा। उसमें दोस्तों सभी परीक्षाएँ होंगी, तेईस परीक्षाएँ की कौन कौन सी परीक्षाएँ किस किस महीने होगी, जैसे पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम किस महीने होगा, पटवारी का किस महीने होगा, दरोगा का, Forest Guard का, सभी दोस्तों और भी जो तमाम परीक्षाएँ वो सभी उसमें सब कुछ दिया होगा कि कितने तारीख से लेकर कितने तारीख के बीच में आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे, ये भी यूकेपीएससी पहले ही निर्धारित कर देता है। इनसे करीब सात हजार पदों पर भर्ती होगी। पिछले सप्ताह सरकार ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तेईस भर्तियां कराने की जिम्मेदारी राज्य लोक सेवा आयोग को दी थी। दस सितंबर को अधीनस्थ सेवा चयन आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग के अधिकारियों के बीच बैठक हुई, जिसमें तय किया गया कि आयोग अपनी परीक्षाओं को बाधित किए बिना अलग से इन तेईस भर्तियों का काम करेगा। सोमवार को दोबारा बैठक हुई, यानी कि दोस्तों कल दोबारा बैठक हुई। बैठक के बाद आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश कुमार ने बताया कि भर्तियों के लिए एक सप्ताह के भीतर कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा। उन्होंने उम्मीदवारों से संयम बरत परीक्षा तैयारी करने की अपील की। तीन से चार भर्तियों का विज्ञापन जल्द। ये दोस्तों आपको कब देखने को मिलेगा यहाँ पर जानते हैं। आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश कुमार ने बताया कि अक्टूबर नवंबर में प्राथमिकता के आधार पर तीन से चार भर्तियों की विज्ञप्ति जारी कर दी जाएगी और दिसंबर 22 से जनवरी 2023 तक इन चार परीक्षाओं का आयोजन भी कर दिया जाएगा। दोस्तों यूकेपीएससी में बहुत कम चांस होता है कि परीक्षा आपकी आगे टलेगी। बता दें कि सोमवार को सीएम पुष्कर धामी ने अफसरों को जल्द कैलेंडर जारी करने के निर्देश दिए थे। स्टाफ की है जरूरत, शासन को भेजा पत्र। तेईस भर्तियों के लिए आयोग को ज्यादा मानव संसाधन की जरूरत होगी। आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश कुमार ने बताया कि पर्याप्त मानव एवं वित्तीय संसाधनों के लिए शासन को अनुरोध पत्र भेज दिया गया है। हालाँकि कैबिनेट की बैठक में दस अनुसेवकों की आउटसोर्सिंग से भर्ती करने का निर्णय लिया जा चुका है। अधियाचन का होगा अध्ययन। डॉक्टर राकेश कुमार ने कहा कि सभी तेईस भर्तियों के अधियाचन का बारीकी से अध्ययन किया जाएगा। भर्तियों से संबंधित पाठ्यक्रमों, भर्ती नियमों, विज्ञापन आदि का अध्ययन करने के बाद प्रक्रिया शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा कि आयोग का मकसद है कि किसी भी भर्ती में कानूनी अड़चन न आए। अब बहुत से अभ्यर्थियों के मन में है कि जैसा यहाँ पर है कि तीन चार विज्ञापन यहाँ पर विज्ञप्ति जारी करेगा, क्या जो उसमें नए बच्चे हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं? दोस्तों इसमें जो मुझे लगता है, क्योंकि यूके ट्रिपल एस सी की ये सारी भर्तियां लगभग लगभग, तो यूके ट्रिपल एस सी में जो भी दोस्तों आयु सीमा थी, इसके अलावा जो भी उसमें शैक्षिक योग्यता रखी गई थी, जो भी सैलरी थी, जो भी सब कुछ था दोस्तों, वो उसी अनुसार उसमें रहेगा। जिन्होंने पहले फॉर्म भरा था वही इसमें आवेदन कर पाएंगे।
बाकी इसमें दोस्तों जब अध्याय जब विज्ञापन आएगा तभी दोस्तों पता लग पाएगा। जहाँ तक दोस्तों पुरानी नियमावली के अनुसार, पुरानी जो विज्ञप्ति है उसी अनुसार सब कुछ होगा। उम्मीदवारों के लिए बनेगा सेल। सीएम पुष्कर धामी का क्या कहना है? मैंने मुख्य सचिव को निर्देश दिए हैं कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो भर्तियाँ लोक सेवा आयोग को करानी है उनकी शीघ्र विज्ञप्तियाँ जारी करें। सभी चयन एजेंसियों को मजबूत और पारदर्शी बनाया जाए। यह है दोस्तों प्रेस नोट जो कि कल जारी कर दिया गया था। तीन से चार महत्वपूर्ण परीक्षाओं की विज्ञप्ति प्राथमिकता के आधार पर जारी की जाएगी। माह दिसंबर 2022 जनवरी 2023 में तीन चार परीक्षाओं का आयोजन किया जाना सुनिश्चित किया जाएगा। इन परीक्षाओं में दोस्तों पहला नंबर तो मुझे लगता है Forest Guard, पुलिस कांस्टेबल, इन परीक्षाओं दोस्तों ये परीक्षाएँ पहले हो सकती हैं। अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि वह संयम बरतते हुए परीक्षा कैलेंडर के अनुसार अपनी तैयारी करें। उक्त परीक्षा कैलेंडर एक सप्ताह के अंदर आयोग की वेबसाइट इस पर दोस्तों जारी कर दिया जाएगा। जैसे आएगा आपको बता दिया जाएगा। आप अपनी तैयारी करते रहिए, बाकी आपको कैलेंडर भी मिल जाएगा, बाकी वेबसाइट ये आप भी यहाँ से देख सकते हैं। पुलिस रैंकर्स भर्ती, ईमानदार चयनितों को राहत की तैयारी, सीएम ने समीक्षा के निर्देश दिए। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग देगा रिपोर्ट। बीते दिनों रद्द कर दी गई थी भर्ती। रिजल्ट वाली भर्तियों पर अलग निर्णय, ये कहना है मुख्यमंत्री का। मुख्यमंत्री ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जिन परीक्षाओं के रिजल्ट घोषित हो चुके हैं, जैसे बीडीओ बीपीडीओ है, इसके अलावा सचिवालय रक्षक है, बंद दरोगा है और बाकी जो ये है पुलिस रैंकर्स, इस पर अलग निर्णय होगा। लेकिन अभी तक अंतिम चयन सूची नहीं भेजी गई है। उन पर केस टू केस निर्णय लेने के लिए मुख्य सचिव व कार्मिक सचिव को निर्देश दिए हैं। ऐसी एजेंसियाँ जिनमें चयन आयोग ने आवेदन आमंत्रित कर लिए थे लेकिन परीक्षा नहीं हुई है, उनकी जिम्मेदारी अब उत्तराखंड लोक सेवा आयोग संभालेगा। कांग्रेस विधायक की जनहित याचिका पर हाईकोर्ट ने दिया निर्देश। कोर्ट ने चयन आयोग की भर्तियों का रिकॉर्ड मांगा। 21 सितंबर से पहले भर्तियों का पूरा डाटा पेश करने का निर्देश दिया है अदालत ने सरकार को। 50 करोड़ में कंपनी को बिना जांच के ही ठेका देने का आरोप लगाया कापड़ी ने। वन दरोगा भर्ती घपले में अहम सबूत साबित होगी call detail. UK triple S C परीक्षा किस किस की नियुक्ति कैसे कैसे हुई, चार्ट बनाकर दें, ये कहना है कोर्ट का। नैनीताल हाईकोर्ट ने भर्ती में गड़बड़ी मामले में सरकार को दिए निर्देश। हाईकोर्ट ने प्रदेश सरकार से कहा कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की किस परीक्षा में किस किस की नियुक्ति कैसे हुई है, वह इसका चार्ट बनाकर कोर्ट में पेश करें। कोटद्वार में भर्ती घोटालों के विरोध में बेरोजगार संघ ने निकाली रैली। मुख्यमंत्री को भेजे ज्ञापन में मामलों की जांच सीबीआई से कराने की मांग। युवाओं के भविष्य से नहीं होने देंगे खिलवाड़। पूर्व कुल सचिव को एसआईटी ने किया गिरफ्तार। जीबी पंत अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान घुड़दौड़ी में अवैध तरीके से नियुक्तियां करने, निर्माण कार्यों में धांधली का आरोप। प्रधानाचार्यों की सीधी भर्ती पर संघ ने शिक्षकों से मांगा सुझाव। तो प्रधानाचार्य की भर्ती पर ही सुझाव मांगा गया है। अब देखते हैं इस पर क्या होता है आगे। तो दोस्तों आप सभी अपनी तैयारी करते रहिए, सभी के लिए अच्छी खुशखबरी है। बहुत जल्दी दोस्तों दनादन आपकी परीक्षाएं होने वाली है। तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much.